जो चीज़ें हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो वीबीए मैक्रो Programming को करने से पहले, स्टार्ट करने से पहले कुछ चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। सबसे पहले मैक्रो की जो सिक्योरिटी है वो अनेबल होना चाहिए। डेवलपर टैब में मैक्रो सिक्योरिटी में अनेबल ऑल मैक्रो आप यूज कीजिएगा, क्योंकि डिफॉल्ट जो होता है disable all macro with notification होता है, तो इसको आपको अनेबल करना पड़ेगा। तो ध्यान रखिएगा कि अनेबल रहे। अगर अनेबल नहीं होगा तो जब भी आप मैक्रो वाली फाइल ओपन करोगे तो हमेशा पॉपअप ऊपर में आएगा अनेबल मैक्रो का, और इवेंट मैक्रो वगैरह वर्क नहीं करेगा। ये चीज ध्यान रखिएगा। दूसरा, मैक्रो वाली जो फाइल है उस फाइल को जब भी हम सेव करेंगे उसको सेव करेंगे मैक्रो अनेबल वर्कबुक में। मैक्रो अनेबल वर्कबुक में हमेशा फाइल को सेव कीजिएगा। अगर आपने फाइल को गलती से भी Excel वर्कबुक पे सेव कर दिया तो क्या होगा, आपकी फाइल का मैक्रो पूरा डिसेबल हो जाएगा और आपको कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए मैक्रो अनेबल वर्कबुक ही सिलेक्ट कीजिएगा। तो डिफॉल्ट, क्योंकि बार बार हो सकते हैं कभी गलती से छूट जाए, तो आप Excel ऑप्शन में चले जाएं। Excel ऑप्शन में आने के बाद यहाँ कस्टमाइज रिबन में आए और यहाँ पे तो एक माफ कीजिएगा सेव पे आइए, मैं कुछ और बोल गया। सेव पे यहाँ से आप मैक्रो अनेबल वर्कबुक सेलेक्ट करके ओके कर दीजिए। Programming करने के लिए हमेशा हम Visual Basic पे क्लिक करते हैं। Visual Basic पे क्लिक कीजिए, जिसका शॉर्टकट होता है alt F eleven, otherwise developer tab से आप आ सकते हैं। ये आपका विंडो है जिसका नाम है V B A Visual Basic for editor. अब याद रखिएगा इसको अलग से इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, ये इनबिल्ड होता है Microsoft Excel के साथ सारे वर्जन में, ठीक है। अब दूसरी चीज है कि हम Programming कहाँ करेंगे। तो Programming करने के लिए आपको चाहिए प्रोजेक्ट प्रॉपर्टी, प्रोजेक्ट चाहिए, मतलब प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर चाहिए, जो कि बाय डिफॉल्ट होता है। मान लो कभी नहीं हुआ तो आप ये सैम्पल दिख रहा है ना, इस पर क्लिक कर सकते हैं। इसका शॉर्टकट कंट्रोल are होता है, तो ये आपका प्रोजेक्ट आ जाएगा। और मतलब कि जितने भी ऑब्जेक्ट होंगे, जैसे सीट होंगे, फाइल होंगे, उसका पूरा लिस्ट यहाँ पे खुल के आएगा। यहाँ से हम नेविगेशन करते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे सीट इंसर्ट किया two three two three four, तो यहाँ देखिए वन टू थ्री फोर इस तरह से यहाँ पे ऐड हो गया।
उसके बाद अगर मैं इसको अब अब बात आती है कि हम Programming कहाँ पे करें। सीट डबल वन पे जैसे क्लिक करेंगे एक व्हाइट कलर का विंडो आएगा, this is the code area. हमें कोडिंग इसी व्हाइट एरिया में करना होता है। तो ये व्हाइट एरिया किसकी है? सीट वन की है। मतलब कि यहाँ पे आपको ऑब्जेक्ट हाईलाइटेड दिखेगा जिसपे कोडिंग हो रही है। तो हम सीट वन या this workbook इस सबों पे कोडिंग नहीं करते। इसका दो रीजन है। पहला रीजन कि इसी के साथ इसकी फाइल सेव होती है। कोडिंग जो है, मान लीजिए कि सीट वन पे डबल क्लिक करके मैंने सीट वन पे कोडिंग की तो मेरी कोडिंग सीट वन की प्रॉपर्टी में सेव हो गया। कल के डेट में अगर मैं सीट वन को डिलीट करूंगा तो उसके साथ साथ उसका कोड भी डिलीट हो जाएगा। तो हम कोडिंग कहाँ करते हैं? हम कोडिंग करते हैं मॉड्यूल्स में। इंसर्ट में जाइए, मॉड्यूल्स पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे कोडिंग करते हैं। <coughs> तो सीट वन डबल वन पे क्लिक करके कोडिंग न करने का दो रीजन है। एक तो कोड डिलीट होने के चांसेस है, दूसरा इसमें बहुत सारे ऑब्जेक्ट जो है दूसरे ऑब्जेक्ट से रिलेट नहीं करते। मतलब कि सीट वन पे आपने कोडिंग किया और सीट टू से कुछ लेना चाहते हैं तो बहुत सारे केसेस में आप नहीं ले पाते हैं, error शो करता है। लेकिन मॉड्यूल्स में ये करते हैं उसको आप किसी भी सीट पे किसी भी फाइल पे एक्सेस कर सकते हैं। दूसरा, इजीली एक्सट्रैक्ट हो जाता है एडिंस के थ्रू। अब बात करते हैं डिक्लेरेशन ऑफ the macro. इससे पहले मैंने आपको एल्गोरिथम के बारे में बताया था कि जब भी हमें कोई प्रोग्राम बनानी है, जब भी कोई हमें मैक्रो कोडिंग बनानी है तो उसकी एक स्टेप्स जो है मेरे पास होनी चाहिए कि आखिर क्या बनाना है। तो मैक्रो के टाइप्स ही बताए थे आपको मैंने कि पब्लिक मैक्रो होता है, एक प्राइवेट मैक्रो होता है। तो जो मॉड्यूल्स में डिफाइन करते हैं वो पब्लिक मैक्रो होता है। तो पब्लिक सब या फिर हम सिर्फ सब लिख सकते हैं और यहाँ पे मैक्रो नेम में कुछ भी दे सकते हैं, कोई बाउंडेशन नहीं है, कुछ भी दे सकते हैं। ब्रैकेट ओपन क्लोज करोगे नीचे आएगा। तो देखिए बी एस नाम का मैक्रो आपके मैक्रो लिस्ट में बन जाएगा। लेकिन मैक्रो नेम देते समय कुछ चीज़ों को ध्यान रखिएगा कि मैक्रो नेम में space, comma, dash, dot, plus, minus किसी भी तरह का स्पेशल करैक्टर नहीं होना चाहिए। ठीक है, किसी भी तरह का स्पेशल करैक्टर हुआ तो फिर ये मैक्रो नेम आपका डिसेबल हो जाएगा, मतलब मैक्रो नेम फिर वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। नहीं थ्री डिजिट का अल्फा न्यूमेरिक, जैसे कि मैंने राज वन दे दिया, ये भी मैक्रो नेम एक्सेप्ट नहीं करेगा। क्यों?
कविता जी बताएंगे ये Raj one macro name accept क्यों नहीं करेगा?
तो नंबर की वजह से।
नहीं नहीं, थ्री डिजिट में अल्फा न्यूमेरिक मतलब ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि सॉरी, जैसे हम यहाँ पे मैक्रो प्ले करेंगे ना तो ये राज वन नाम के रेफरेंस में ले जाएगा, देख रहे हैं ना, क्योंकि राज वन नाम का ऑलरेडी सीट का रेफरेंस है, तो उस रेफरेंस में हमें डाइवर्ट कर देगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे देखिए एक्स एफ डी तीन डिजिट का होता है नंबर आपका लेटर का, एंड आपका न्यूमेरिक आपका जो दस लाख समथिंग है, इसके बीच में कोई भी लेटर बनेगा तो वो नाम गलत हो जाएगा। लेकिन देना पड़े आपको तो इसको अंडरस्कोर लगा सकते हो, अंडरस्कोर एक्सेप्ट करता है। एक नाम के दो मैक्रो नहीं बनेंगे, ध्यान रखिएगा, एक नाम के दो मैक्रो इन this file के अंदर में नहीं होने चाहिए। दो फाइलों में सेम मैक्रो बना सकते हो, लेकिन एक फाइल में दो मैक्रो नहीं होना चाहिए। दूसरा, जब हम बहुत सारी फाइल खोल लेते हैं, जैसे कि हमने दो फाइलें खोल रखी है, तो यहाँ पे कोडिंग करते समय ध्यान रखिएगा कि आप कोडिंग कहाँ कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे देख रहे हैं बुक टू आ गया एंड बुक वन। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, कभी कभी गलती से क्या होता है कि हम किसी और फाइल में कोडिंग कर देते हैं और किसी और फाइल में उसको सर्च करते हैं, तो देख लीजिए कि आपकी कोडिंग किस फाइल में हो रही है, किस फाइल के मॉड्यूल्स में हो रही है, राइट। और पुनीत जी, मैंने आपको एल्गोरिथम पढ़ाया है,
हाँ जी सर।
मैंने आपको एल्गोरिथम पढ़ाया था,
नहीं सर।
नहीं पढ़ाया?
नहीं।
चलिए
नहीं सर, आपने वीडियो भेजी थी उसकी बस।
ओके। अब बात ये होती है ना कि हम यहाँ पे कोडिंग लिखे क्या, जैसे कि इंग्लिश लैंग्वेज में हमारा पार्ट ऑफ स्पीच होता है, पार्ट ऑफ स्पीच होता है ना, पार्ट ऑफ स्पीच क्या होता है? तो नाउन पहले आएगा, is pronoun बाद में आएगा, या प्रोनाउन के साथ वर्ब आएगा, वर्ब के साथ एडवर्ब आएगा। ऐसे ट्रांसलेशन के रूल्स है ना। हम जब वर्ब को भी सेंटेंस बोलते हैं तो सेंटेंस के कई पार्ट होते हैं ना, नाउन होता है, वर्ब होता है, एडवर्ब होता है। तो जैसे कि मैंने बताया कि हम भी कोशिश कर रहे हैं Excel के साथ कम्युनिकेट करने की, मतलब Excel के साथ बातचीत करने की, अपनी बात Excel को समझाने की। तो यहाँ भी लिखने का कुछ ऐसी तरह का पार्ट ऑफ स्पीच का टाइप का ही होता है।
तो वो क्या होता है, तो मेनली अगर आप कोड अगर आप पहले देखे होंगे या फिर देखते होंगे तो अधिकतर कोड की पहला वर्ड चार में से एक होता है। पहला होता है एप्लीकेशन, दूसरा होता है आपका वर्कबुक, तीसरा होता है शीट्स एंड चौथा होता है रेंज। ठीक है, ये चार में से एक होता है। अब चार में से एक, अब चार में से एक कौन सा हो, ये डिपेंड करता है आपके एल्गोरिदम पे। मतलब कि आप जो लाइन, क्योंकि यहाँ पे जो लिखते हैं ना लाइन बाय लाइन, मतलब एक स्टेप को हम एक लाइन में लिखते हैं। जैसे हमें कॉपी करना है, कॉपी करके पेस्ट करना है, तो ये दो स्टेप होगा, दो से तीन होगा। पहले सिलेक्शन होगी, तीन स्टेप होगा। पहले सिलेक्शन होगी, कॉपी होगा, फिर उस पेस्ट वाले लोकेशन पे जाया जाएगा, then paste हो जाएगा। आपको कहने का सिंपल हुआ है, कॉपी एंड पेस्ट एक वर्ड में बोल देते हैं, लेकिन वीबीए को क्या समझाना पड़ेगा कि पहले उस एरिया को पे जाओ जहां हमें कॉपी करना है, फिर उस एरिया को सिलेक्ट करो जिसको कॉपी करना है, फिर कॉपी करो, फिर जहां पे पेस्ट करना है उस एरिया पे जाओ, फिर हम पेस्ट करेंगे। समझे? तो ऐसे स्टेप्स होने चाहिए, ऐसे स्टेप्स के अकॉर्डिंग आपको चलेगा, क्योंकि अगर आप स्टेप्स को सही तरीके से नहीं बनाओगे तो कोडिंग में दिक्कत हो सकती है। ठीक है, तो पहले क्या करना है, पहले आपको स्टेप्स बनाने, एल्गोरिथम बनाने। जैसे फॉर एग्जांपल कि मुझे यहाँ ए वन पे नेम लिखना है, मुझे क्या करना है, ए वन पे नेम लिखना है, बी वन पे रोल नंबर लिखना है और सी वन पे मुझे मार्क्स लिखना है। अब इस इस काम को वीबीए के थ्रू करने के लिए क्या एल्गोरिथम होगा, तो एल्गोरिथम बनेगा start select A one, enter name, select B one, enter roll, Select C one enter marks. इस तरह से करना पड़ेगा। इस तरह से हम एक एक स्टेप के लिए एक एक लाइन लेते हैं। अब क्वेश्चन आता है कि हम क्यों बनाए इस तरह का, हमें तो याद है मन से ही डायरेक्ट कोडिंग कर देंगे। तो क्वेश्चन ये उठता है कि अगर आप एल्गोरिथम नहीं बनाओगे तो कोडिंग तो कर सकते हो, लेकिन किस चीज का, किसका, जो आपको आता है, राइट। जो चीज आपको आती है वो कर सकते हैं, जो चीज आपको नहीं आती है उसको कैसे करोगे, ठीक है। जो चीज आपको नहीं आती है वो कैसे करोगे। तो जो चीज आपको नहीं आती है उसकी कोडिंग हम कैसे करेंगे, that good question. मान लीजिए कि आ, केश आलम जी ने मुझे एक काम दिया, बोला बोला सर मुझे मेरी एक फाइल है उसकी एक ऑटोमेशन करनी है, मुझे आप करके दीजिए। अब क्वेश्चन ये उठता है कि अब फाइल के अंदर में क्या करना है, कहाँ पे क्या किस तरह की कोडिंग करनी है, कहाँ से कॉपी करना है, क्या और क्या कंडीशन लगाना है, I don't know. क्यों? क्योंकि केश आलम जी ने मुझे बताएंगे तो ऐसे ही बताते चले जाएंगे, मैं ऐसे लिखते चले जाऊंगा, क्योंकि मुझे पता नहीं कि किस तरह से करेंगे, तो उसके हर स्टेप को लिखना पड़ेगा ना। जब तक हम हर स्टेप को नहीं लिखेंगे कैसे प्रोग्राम करेंगे। हो सकता है कि स्टेप्स ऊपर नीचे हो जाए। मान लीजिए में देखिए ना कि आपकी सिलेक्शन बाद में हो और नेम पहले एंटर हो जाए, कि एंटर नेम की कोडिंग पहले कर दो और सिलेक्ट की बात करो, तो error आ सकते हैं या फिर गलत हो सकता है। इसलिए स्टेप्स को लिखना जरूरी है, क्योंकि जब भी हम कोई Programming करते हैं जब भी हम कोई Programming करते हैं तो यहाँ पे कुछ चीज लिखना पड़ता है। जैसे कि पहला आपका यहाँ पे है एनालिसिस। एनालिसिस मतलब कि प्रॉब्लम को एनालिसिस करो और छोटा तरीका निकाल बनाओ। फिर बात आता है एल्गो, उसकी एल्गोरिदम बनाओ। फिर होता है कोड, उसकी कोडिंग करो। फिर आता है टेस्ट, उसकी टेस्टिंग करो। टेस्ट हर एंगल से करना पड़ेगा। फिर वापस से यहाँ पे रिकोड करो, अगर कोई error आता है तो रिकोड करो और फिर टेस्ट करो। उसके बाद यहाँ पे अप्लाई करो। This is the process of the programming. क्योंकि आप मैक्रो जो बना रहे हो वो बना रहे हो एक ऑटोमेशन के लिए। हर दिन अलग अलग तरह के अलग अलग data आएंगे, अलग अलग एनालिसिस आएंगे, तो आपका प्रोग्राम हर एंगल से हर हर चीज को करने के लिए एलिजिबल होना चाहिए ना।
क्या कि हर एंगल से हर चीज को करने के लिए एलिजिबल होना चाहिए। नहीं तो क्या होगा, होगा ये कि अभी आपने प्रोग्राम कर लिया, जो data था उस data पे कल के डेट में data का टाइप थोड़ा चेंज हुआ, आपका प्रोग्राम error दे दिया। क्या पुनीत जी मैं सही बोल रहा हूँ?
हाँ जी सर, बिल्कुल बिल्कुल।
तो प्रोग्राम को प्रोग्राम की तरह बनाओगे तो आपको इन फ्यूचर में उसको बार बार चेंजिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वरना क्या होता है, हर बार आपको चेंज करना पड़ेगा, भाई error आ गया चेंज करो, error चेंज करो। आपके माइक्रो हमेशा परफेक्ट नहीं रहेगी, चेंजिंग होते रहेगा। इसलिए दूरदृष्टि होना चाहिए। और जब भी आप Programming बनाओ तो आप अपने लिए ये सोच के मत बनाओ कि ये मेरे लिए है। आप Programming बनाओ कि एक ऐसे बेवकूफ के लिए है जिसको वीबीए का वी भी नहीं आता है। और इमेजिन ना हो तो अपने बॉस की इमेजिन कर लीजिएगा। हाँ हाँ मान लीजिएगा, हाँ, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो आप कम से कम मैनुअल वर्क लिखेंगे और इजी से इजी बनाएंगे कि क्लिक करो और बिना काम हो जाए, कुछ करना ना पड़े सामने वाले यूजर को, समझे? इसलिए चलिए ये हो गया। अब इसमें आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो अब क्वेश्चन ये उठता है कि एप्लीकेशन, वर्कबुक, रेंज, सीट हम क्या लिखेंगे, वो डिपेंड करता है आपकी एल्गोरिथम पे, न कि यूजेज पे। मतलब कि आपकी कोड, आपकी जो एल्गोरिथम है, जो कोड लिखना चाहते हो वो पूरी की पूरी एप्लीकेशन को इफेक्ट कर रहा है, तो हम कोडिंग एप्लीकेशन से स्टार्ट करेंगे। अगर वो वर्कबुक को इफेक्ट कर रहा है तो हम वर्कबुक स्टार्ट करेंगे।
अगर वर्कबुक इफेक्ट करता है तो वर्कबुक से स्टार्ट करेंगे, सीट को इफेक्ट करता है तो सीट से करेंगे, रेंज को इफेक्ट करता है तो रेंज से करेंगे। ठीक है, जैसे कि एग्जांपल मुझे वर्कबुक को ऐड करना है, तो वर्कबुक को ऐड करना है तो हम कोड लिखेंगे यहाँ पे कि वर्क बुक्स डॉट ऐड। अब वर्कबुक को ऐड करना है, मुझे वर्कबुक को सेव करना है। अब यहाँ पे सोचने वाली बात आती है क्योंकि सेव का कोडिंग अलग होता है, सेव नहीं होता वो सेव एज जाता है। तो सेव का कोडिंग होता है कि वर्क बुक, और यहाँ पे किस बुक को करना है कि book one dot save as, कहाँ, तो सी ड्राइव में वन टू थ्री फोल्डर के अंदर one two three dot X L S X, मैं ऐसे लिख दिया। अब इस कोड को समझिए, इस कोड में वर्कबुक हो जाएगा ऑब्जेक्ट,
तो।
तो आप मान लीजिए है माइंड अप भी काम नहीं कर रहा है। और ये बुक जो बुक वन हमने गलत लिखा, हमें book one dot X L S लिखना पड़ेगा, X L S X L S M extension के साथ। बुक वन हो जाता है ऑब्जेक्ट डिटेल, मतलब कि वर्कबुक किस वर्कबुक को। फोन ले लिया था, और सेव क्या करना है, सेव करना है, कहाँ करना है, सेव एज करना है। तो मतलब इस तरह सेंटेंस बनेगा कि किस पे आ, क्या, किस पे क्या करना है और कहाँ करना है, मतलब कि object, object detail, member, member detail. तो ऑब्जेक्ट एंड मेंबर दो चीजें होती है, वर्कबुक हो जाएगा ऑब्जेक्ट और सेव एज हो जाएगा मेंबर। वर्कबुक हो जाएगा लोकेशन एंड सेव एज हो जाएगा एक्शन, कि किस लोकेशन पे हमें क्या एक्शन करना है। ठीक है, और जो बुक वन है ये हो जाएगा लोकेशन का डिटेल्स एंड ये आपका जो सी ड्राइव ड्राइव का पाथ जो हमने दिया हुआ है वो हो जाएगा एक्शन का डिटेल्स।
हाँ पुनीत जी, समझ में आया आपको कोड का कंसेप्ट कि कोड कैसे लिखते हैं? और ऑब्जेक्ट और एक्शन के बीच में, ऑब्जेक्ट और मेंबर के बीच का जो सेपरेटर होता है वो डॉट होता है, राइट। लेकिन यहाँ पे ये कोड वर्क नहीं करेगा।
हाँ जी।
अब यह आता है कि situation according according the situation code apply करना होता है। क्यों? क्योंकि जब मैं वर्कबुक ऐड करूंगा तो जरूरी नहीं कि बुक वन ही ऐड हो, और book two, book three, book four, book five कुछ भी ऐड हो सकता है। क्या सर? तो यहाँ पे सिचुएशन नहीं बोल रही है कि मैं इस तरह की कोड का इस्तेमाल करूं, because ये हमारा ऑब्जेक्ट फिक्स नहीं है, राइट। तो यहाँ पे किस एंगल से सोचना होगा, अलग एंगल सोचना होगा कि ऑब्जेक्ट जो जब भी हम फाइल को, नई फाइल को क्रिएट करते हैं वही फाइल एक्टिवेट होती है। जैसे कि कंट्रोल एन हमने किया तो एन कंट्रोल एन किया तो जो बुक टू हुआ वो बुक टू ही एक्टिवेट हुआ। Sorry sir, sorry sir, phone बहुत आ रहा है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, active work book dot save as करेंगे और उसके बाद पाथ देंगे, जो भी पाथ हमारा होगा वो पाथ, ठीक है, सिचुएशन। लेकिन मुझे ये करना है कि जो फाइल क्रिएट हो रही है वही सेव हो जाए, तो डायरेक्ट हम यहां भी दे सकते हैं सेव एज और यहाँ पाथ। तो कोडिंग में एक चीज को लिखने का तीन चार तरीके होते हैं। जैसे हम इंग्लिश लैंग्वेज में बोलते हैं ना, तो बोलने का आ, मतलब कि एक ही वर्ड को हम तीन चार जगह इस्तेमाल करते हैं और तीन चार जगह उसका मीनिंग अलग अलग होता है। क्या सर?
होता है ना इंग्लिश लैंग्वेज में।
जी।
उसी तरीके से कोड में भी हमें एक ही काम हमारे पास तीन चार तरीके होते हैं, बट डिपेंड करता है सिचुएशन कि जो कोड कर रहे हो उस समय फाइल की या फिर system की सिचुएशन क्या है, उसके अकॉर्डिंग हम डिसाइड करते हैं कोड।
हम्म हम्म।
क्यों? क्योंकि हमारा कोड डायनेमिक हो। हम नीचे वाला सबसे सबसे नीचे वाला लाइन है बुक वन वाला, ये भी यूज कर सकते हैं, but this is not a dynamic. ठीक है, ये डायनेमिक नहीं है। क्यों? क्योंकि एक फिक्स है बुक वन पे। हम एक्टिव वर्क एक्टिव वर्कबुक को ले सकते हैं, ये डायनेमिक है, ये परफेक्ट है, बट हो सकता है कि अगर मैं बैकएंड में प्रोग्राम चलाऊं, ये तो एक्टिव वर्कबुक जब कुछ कब होगा, जब हम फ्रंट एंड में काम करेंगे। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि विजुअलिटी नहीं होती, हमें बैकएंड में काम करना होता है, तो वहां ये नहीं चलेगा, तो वहां हमारा ये चलेगा। तो as per situation you can decide कि हमारा कोड का कंसेप्ट क्या होना चाहिए। समझे? हाँ केश आलम जी, समझ में आया?
हाँ जी सर।
तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, बस ये समझो Excel की तरह सोचना है।
सर।
और आपको जो ये है मतलब कि साथ जब प्रोग्राम करते हो तो साथ साथ उस एक्शन को करते भी रहो, ताकि आपको सिचुएशन का पता चलता रहे। समझे? मतलब कि मुझे अगर सेव एज करना, कंट्रोल एन करके सेव एज करना है तो कंट्रोल एन करके सेव एज भी करता रहो, ताकि आपको मैनुअल प्रोसीजर पता चले। जब मैनुअल प्रोसीजर पता चल जाएगा, उसी प्रोसीजर को हमें कोड के अंदर लिख देना है।
सर।
ठीक है, तो अब बात करते हैं कि वन बाय वन हम ये आपके जितने भी चारों जो ऑब्जेक्ट है उस पर हम डिस्कस करेंगे। हम पहले बात करेंगे वर्क एप्लीकेशन में, हम पहले बात नहीं करेंगे क्योंकि एप्लीकेशन थोड़ा सा एडवांस है। हम बात करेंगे वर्कबुक पे, हम बात करेंगे शीट्स पे, और हम बात करेंगे रेंज पे। लेकिन उससे पहले आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी होगी। वो प्रैक्टिस करनी होगी किस पे? एल्गोरिदम पे। तो आप लोग एल्गोरिदम पे प्रैक्टिस कीजिए, कुछ एल्गोरिदम बना के मुझे भेजिए, फिर कल से आपका हम कोड कंसेप्ट स्टार्ट करेंगे।
Hello
हेलो।
hello hello
हाँ बोलिए बोलिए।
hello.